अिसी सुमसे बात करेंगे केलियमेट्री में, केलियमेट्री होता है मेजरमेंट ऐफ, हीट की स्टडी duż, केलियमेट्री निमेठरी, तो हाऊति की जत्ते हैं पढ़ायी करते हैं, उसको क्यालियमेट्री में में सबसे पहले यह जाना ज्यरूरी है, कि specific specific heat capacity किसलिए यूज करते हैं specific heat capacity ठीक है इसका short form है SHC specific heat capacity जैसे example लेंगे हम और example समझेंगे कि water की specific heat capacity इसको बोलते है छोटा सी specific capacity छोटा सी of water is equals to 4.2 joule per gram degree centigrade इस statement का मतलब क्या है इस statement का मतलब है कि अगर हमारे पास water है और 1 gram water है उसका temperature हमको 1 degree बढ़ाना है तो हमें heat देनी पड़ेगी कितनी heat 4.2 joules जब 4.2 joule heat हम एक gram पानी को देंगे तो उसका temperature कितना बढ़ेगा 1 degree तो हमने बोला 4.2 joule per gram per degree एक gram का temperature एक degree बढ़ाने के लिए इतनी heat चाहिए और इसी चीज़ को बोलते है specific heat capacity जैसे हम एक और example लेंगे हमने बोला specific heat capacity of copper is 0.4 joule per gram degree centigrade इसका मतलब हुआ कि अगर हमारे पास एक gram copper है और उसका temperature हमें 1 degree बढ़ाना है heat करके 1 degree बढ़ाना है तो कितनी heat देनी पड़ेगी 0.4 joules 0.4 joules देने पे एक gram copper की temperature एक 8 degree centigrade बड़े जारेगा so this is a specific heat capacity it is defined as it is defined as the amount of heat required to raise the temperature of 1 gram of substance by 1 degree celsius ये होगा ही definition amount of heat required to raise the temperature of 1 gram of substance by 1 degree celsius जैसे water की specific heat capacity 4.2 joules कितने के लिए एक gram के लिए temperature किता बढ़ाएंगे 1 degree copper का 0.4 joules specific heat capacity is the amount of heat required to raise the temperature of 1 gram of substance by 1 degree celsius अब हम ये समझते हैं कि किसी की specific heat capacity जादा है high है जैसे water की और किसी की specific heat capacity लोग हैं जैसे copper की copper की amount of heat required to raise the temperature of 1 gram of copper by 1 degree celsius is very low there is very small heat required to raise the temperature of 1 gram of water by 1 degree celsius और water के लिए वही heat बहुत जादा है तो इसका मतलब क्या है इसका ये मतलब है कि ये water है it do not heat or cool rapidly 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 बतलब fast fast water cannot cool very fast water cannot get heat very fast water नहीं जल्दी जंडा होगा नहीं जल्दी गराम होगा क्योंकि उसकी specific heat capacity बहुत high है एक ग्राम पानी का temperature 1 degree बढ़ाने के लिए बहुत देसारी heat चाहिए कितनी चाहिए 4.2 इतनी heat देंगे तब एक ग्राम पानी का temperature सिर्फ 1 degree बढ़ेगा मतलब water जल्दी जल्दी heat नहीं होता दूसरी तरह से देखें अगर हमें water को ठंडा करना है ठंडा करने का मतलब heat निकालना है तो अगर water के temperature सिर्फ 1 degree कम करना है तो कितनी heat निकालनी पड़ेगी 4.2 बहुत ज्यादा heat की जर्वत है water के temperature बढ़ाने या घटाने के लिए इसलिए water नहीं जल्दी गरम होगा नहीं जल्दी ठंडा होगा अच्छा कौन दा अजर है copper है हमारे पास copper के लिए heat बहुत कम है एक डिगरी temperature बढ़ाना है तो सिर्फ कितनी heat चाहिए 0.4 joules बहुत थोड़ी सी heat से temperature बढ़ जाएगा मतलब यह बहुत जल्दी जल्दी गरम होगा तो heat and cools rapidly जल्दी जल्दी गरम होगा और जल्दी जल्दी ठंडा हो जाएगा बहुत heat absorb नहीं करेगा थोड़ी सी heat से गरम हो जाएगा और थोड़ी सी heat निकाल दो तो ठंडा हो जाएगा कहीं से heat को absorb नहीं करेगा जैसे हमसे पूचा इन दोनों में से बेटर कंड़क्टर कौन है, कंड़क्टर, कंड़क्टर वह होता है जो हीट को एबसॉब नहीं करे, पास कर दे, तेरे को बिल्कुल एबसॉब नहीं करे, कितना एबसॉब करे है, सिर्फ 0.4 तो जिसकी स्पेसिफिक हीट केपैसिपी लो होगा, ना गरब होगा, और हीट का अबसॉबर होगा, जैसे हम पूछें कौन ज्यादा हीट अबसॉब कर सकता है, वाटर या कॉपर, तो आप बोलेंगे, वाटर का टेंपरेचर एब डिगरी बढ़ाने के लिए, बहुँ डे सारी हीट चाहिए, 4.2, तो वाटर ज्यादा हीट अबसॉब करेगा, जब की कॉपर का टेंपलेचर बन डिगरी बढ़ाने के लिए से, 0.4, तो ये तनी हीट अबसॉब नहीं करेगा, जिसकी हाई होता है, या वो हीट अबसॉबर, जिसकी लोग होती है, वो कंड़क्टर, एक चीज़ यह याद रखेंगे, कि हीट के E Capacity जाता होने का मतलब सब्संस नहीं जल्दी गरम होगा, नहीं जल्दी ठंडा होगा, और कम है तो जल्दी गरम होगा, जल्दी ठंडा, ठीक है, अब हम आते हैं इसके it capacity के il capacity is the amount of heat, Specific capacity is the amount of heat Q symbol होता है heat का Q is the symbol for heat Specific capacity is the amount of heat Requires to raise the temperature of 1 gram मतलब mass by 1 degree The temperature C is equals to Q बराबर M delta T Amount of heat requires to raise the temperature Of unit mass by unit degree Unit मतलब 1 1 Q upon M delta T इस बात को आज़े समझो तो जादा हीज़ी है Q is equals to M C delta T This is more important and more easy And this is very important Q is equals to M C delta T Q होता है heat Absorb और release Heat या थो body absorb करेगी है release M है mass of body C है specific heat Capacity of body Delta T है change in temperature Change in temperature Delta T is always positive यहना चाहे कम से जादा हो जादा से कम हो तो Negative नहीं रखना है Delta T में positive L रखनी है What is this specific capacity This is the property of material Property of material है कि नहीं कोई substance heat ज्यादा absorb करता है कोई कम करता है तो property of material पर भी डिपन करेगा Mass जितना ज्यादा होगा उतनी ज्यादा heat absorb होगी है material की जिसको हमने बोला C कोई ज्यादा heat absorb करता है कोई कम तो की अपने पर परपरटी copper कम करता है water ज्यादा तो heat absorbed या release is equal to M C delta T यह formula याद रखेंगे से questions बनेंगे सारे अब जैसे हम numerical part प्रेया जाते हैं हमसे question पुछा find the amount of heat required to heat water 2 gram from 10 degree centigrade to 40 degree centigrade simple का question है तो मुले की Q is equal to M C delta T हमको C for water दे रखे रखे था 4.2 Joule per gram degree centigrade तो हमको हमको heat पुछा है amount of heat Q is equal to M C delta T M दे आ है 2 gram C 4.2 Joule per gram degree centigrade multiplied by delta T 10 से 40 delta T हो गया 30 यहां से gram से gram cancel C से यहां celsius cancel 2 x 30 x 4.2 so this will be what 2 06 6 2s are 12 6 4s are 24 and 1 252 Joule यहां से तरह सिंकाल सकते यहां से दूसर कुछन पुछा रहा find amount of heat released when water is cooled कितना water 2 gram from 70 degree centigrade to 10 degree centigrade and specific heat 4.2 Joule per gram degree centigrade and amount of heat release अब क्योंकि यहां आपर temperature काम हो रहा है कोई body थंडी कैसे होती है किसी body को थंडी कैसे कर सकते है उसमें से heat निकाल ले कितना 70 से 10 कितना हो गया 60 celsius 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 अलग-अलग state पर matter अलग-अलग heat absorb करता है anyway q is equal to mc delta t लगा देगे mass कितना है 10 gram c कितना है 2.1 Joule per gram degree Celsius delta t 20 से 0 यह में कहरा दार minus class नहीं देखना है difference देखना है delta t में सिर्फ 20 से 0 20 रख दिया celsius cancel gg gg cancel 0 cancel 2 2 42 4 22 इतनी heat deny होगी ice को करने के लिए इस तरह से कोशन कर सकते हैं q is equal to mc delta t ला रखके अब एक अच्छी तरह के सवाल आते हैं heater वाले ठीक है heater वाले कैसे कोशन आया a heater gives heat at rate of 100 watt it is used to heat 50 gram of water from 20 degree centigrade to 30 degree centigrade specific capacity of water रहें बता दिये 4.2 joule per gram degree centigrade अब ये heat है बड़ा सवाल है तो हम पता करना है कि क्या पता करना है find the time taken to do so कितने डाइम में ये काम होगा ये एक heater है heat किते रट पे दे रहा है 100 watt पे और उसे हम heat करना है 50 gram water कहां से कहां 20-30 हमसे बुचा कितनी देर में पानी गरम हो चालेगा heater पानी चलाते है थोड़े बाद गरम होता है तो time पूचता है कैसे निकाले कैसे निकाले अब देखिए जो heat given by heater होगा why heat absorbed by water होगा by heater से heat निकली why water absorb करेगा इसको आगे हम principle of calorimetry भी आने वाला है principle of calorimetry जितनी heat निकली उतनी heat absorb होई कोई heat का loss नहीं हुआ ठीक है heat given by heater is equal to heat absorbed by water अब heater कितनी heat देगा इसको थोड़ा समझते है दो तरह समझता है एक second में कितनी heat दे रहा है 100 joules what का मतलब क्या होता है joules per second work by energy पड़ाता ना तो एक second में यह देता है 100 joules 2 second में कितना देगा 100 into 2 joules 5 second में कितना देगा 100 into 5 joules अचा T second में कितना देगा 100 into T joules तो हम माल लेते हैं कि time लगा T let time taken B T T time में heater से कितनी energy निकलेगी एक second में 100 2 second में 100 into 2 तो T second में 100 into T और T second में water के temperature बढ़ गया 20-30 तो यहांपी क्या लिख लेंगे M C delta T 100 into T M दे रहा है 50 gram C दे रहा है 4.2 joules per gram degree centigrade और delta T d दे रहा है 20-30 कितना हो गया 10 degree Celsius gram से gram चैंसे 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 यह 0000 चैंसे तो T आगया है माल पस 4.2 into 5 आगया और यह Joule से Joule चैंसे 4.2 into 5 So 5 to the 10, 5 to the 21 21 seconds 21 seconds में पानी गरम हो जाएगा तो heater वले सवाल में यह यादर ना है कि जो भी यहां पर rate दिया हो ना इस rate को time से multiply करिए वो heater की energy नकलती है इसमें तोड़ा और अंदर आपको बताने की जरुबत है यह जो term होता है बच्चों यह term power होता है watt क्या दिकालते है watt मतलब क्या होता है heat given by heater heat मतलब क्या energy अब heater जितना work करेगा उतनी energy देगा energy is equal to work done by heater कितनी heat energy दी energy is work done by heater work done कैसे निकाल है हमाय पास formula था power is equal to work upon time power is equal to work upon time यहां से work is equal to power into time short में है खतम work is equal to power into time और जितना work उतनी energy तो इसकी energy power into time is equal to mc delta t power दे रखे है कितनी hundred watt multiplied by t इधर mc delta t तो यह heater वाले कोचिन में especially ऐसा कर सकते हो कि heater to energy दे रहा है उसको power into t लिख रहे hundred watt का मतलब क्या हो इसकी power कितनी है hundred watt इसका मतलब क्या हो power is work upon time and work is equal to power into time and what is work that is energy तो कितनी energy दे रहा है t into t power into time hundred into t ऐसे कर सकते दे या ऐसे समझ में आतर से कर ले दोनी तरह से सही ठीक है फिर एक कुशन आता है refrigerator वाला जैसे heater है वैसे ही refrigerator है रहा है refrigerator चीगम को ठंडा करेगा रहा है रहा है ठीक तो हमें एक कुशन दिया refrigerator रहा रहा है रहा है 10W a refrigerator extracts energy at rate of 100W how much time will it take to cool a lemon squash निबब पानी है a lemon squash from 30 degree Celsius to 5 degree Celsius या पे special heat capacity of lemon squash दिया अब यहा बे क्या हरा है heat absorb by refrigerator is equal to heat released by water water लिके है lemon squash तो lemon squash जो energy loose कर रहा है वो रहा फिर दिरेकर absorb कर रहा है तो फिर से माल नहीं कि आपको time निकालना है how much time तो let the time be t let the time be t absorb what का मतलब 100 joule per second एक second में कितना निकालेगा 100 joule तो उसी तरह से t second में कितना निकालेगा 100 into t joule 10 second में 100 joule तो बोलो 2 second में 100 into 2 joule 10 second में 100 into 10 joule और t seconds में 100 into t joule कितना energy निकाल ला होगा तो आपने t time माल लिया और यह कितना energy निकाला 100 into t ऐसे देख सकते हैं रिसे आपर इंटू time energy एपसाओ पार इंटू time यह पार इंटू time वागा की काम चल जाएगा पार दे रखी है is equal to mc delta t so 100 into t मास दे रखा है आपको दे रखा है take cool a lemming squash नहीं देया तो माह लेते हैं lemming squash का मास है 100 gram 100 gram into c 4.2 joule per gram degree centigrade और delta t t से 5 मतलब 25 यहां से की निकाल लेगे t किस में आएगा मारा answer answer हमार seconds में आएगा मुले clear हो गए तो यह भी refrigerator और heater वाले सवाल है इसमें जो energy absorbed जैसे heater energy release करेगा तो power into time और refrigerator absorb करेगा तो power into time यहां जो भी rate लिखा हो अब जो टॉपिक पढ़ेंग बच्चों उसको बोलते है principle of calorimetry यहां से बहुत question आते हैं बूर में principle of calorimetry इसका एक नाम और method of mixture principle of calorimetry या method of mixture दोनों का concept से method of mixture इसी भी principle पर काम करता है तो से यह principle simple बोलता है heat lost by hot body is equals to heat gained by cold body simple phenomenon heat lost by hot body is equals to heat gained by cold body principle of calorimetry provided there is there is there is no loss of heat जितनी heat hot body से निकलेगी cold body यो से अपर लेगी ठीक है अच्छा कब तक heat transfer होती है जो body higher temperature पे होती है heat वहां से transfer होती है कहां को जो body lower temperature होती है सबने यह पढ़ रख रहा है heat is always transferred from body at higher temperature to a body at lower temperature पर कब तक कब तक जब तक दोनों का temperature बाया बनना हो जाए higher temperature, lower temperature यह heat lose कर रहा है यह gain कर रहा है gain कर रहा है एक time दोनों का temperature same हो गया इसके बाद heat transfer बन so तब तक heat transfer होता है provide there is no loss of heat हम जे बूशता है यह दोनों ही method of mixture principle of calorimetry किस fundamental principle पर बेस्ट है fundamental principles समझ रहे है ना नहीं समझ रहे अभी आदा गया किस पर बेस्ट है conservation of energy heat lost by hot body is equal to heat gained by cold body यह principle of calorimetry method of mixture और इसकी basis में हम पो बहुत से question करना है heat lost by hot body is equal to heat gained by cold body अब mixture अले सवाज जिसमें दोड़ो substance आजया जैसे question आगया 10 gram water at 80 degree celsius is mixed with is mixed with 50 gram copper at 10 degree celsius find the final temperature of mixture specific heat water की दिराख्खिये 4.2 joule per gram degree celsius and specific heat copper की दिराख्खिये 0.4 joule per gram degree celsius तो इसी तरह की सवाजने पास method of mixture इनको solve करने के इंदे side में आएगे एक column बनाएगे hot body का एक column बनाएगे cold body का ऐसी solve बोगे hot body और cold body इसी तरह की सवाजने सब इस तरह की सवाजने यहाँ cold body का mass की तदिया है यानि copper का 50 gram temperature की तदिया है 10 degree centigrade copper at 10 degree centigrade और especially heat capacity copper की 0.4 अब हमसे बुचा final temperature क्या है इसका temperature कम होगा इसका temperature बढ़ेगा hot body से cold body पे heat transfer होगी तो माहाल जेते है final temperature थीटा है इसका temperature बढ़ेगा घट के थीटा हुआ इसका temperature घट के थीटा हुआ इसका temperature बढ़ेगा थीटा हुआ अब आप लगा दिजे by applying principle of calorimetry principle of calorimetry heat lost by water is equal to heat gained by copper यही है principle of calorimetry heat lost by hot body is equal to heat gained by cold body तो water के heat lost mc delta t वाइस के लिए mc delta t water का मास्तर देंगे 10 gram c 4.2 delta t water का temperature 80 final temperature कितना माना theta theta के बाद heat transfer बन इसको बोलते है equilibrium temperature equilibrium temperature यह temperature आने के बाद heat का transfer बन हो जाए रहा final temperature इसके बाद temperature ना बढ़ेगा ना घटेगा इसको जितनी heat transfer कर नीधी कर चुका तो 80 से कहाँ पर कहे रहा theta 80-theta इधर mass of copper 50 specific capacity is 0.4 delta t इसका temperature 10 से बढ़ कर theta हुआ इसका temperature बढ़ीगा तो यह बढ़ा यह छोगा तो अपन कैसे लिखेंगे theta minus 10 यह ध्यान दे रहा है इसका temperature बढ़ रहा है आपना पढ़िया सुसान कल लिखेंगे यह वाल आचेके आपना ऐसी क्योशन आपना यह से क्योशन आपना हमसे बोला नायदर क्योशन 20 gram of solid at 20 degree centigrade is mixed with 100 gram of cold water at 5 degree centigrade if final temperature of mixture is 10 degree centigrade find specific heat capacity of solid find specific heat capacity of solid कुछ नहीं करना है इदर आना है एक water की तो water की specific heat capacity हमको दे रख के सवाल में 4.2 joule per gram degree centigrade ठीक है दे रखा दे 4.2 joule per gram degree centigrade finite temperature बता दिया finite temperature कितना है 10 degree centigrade 10 degree centigrade इसका temperature 20 से घट के 10 इसका 5 से बड़न के 10 principle of calorimetry लगाएंचे principle of calorimetry heat lost by solid is equal to heat gained by water heat lost by hot body is equal to heat gained by cold body यहाँ लिख लेंगे m c delta t यहाँ भी लिख लेंगे m c delta t solid का mass दिया है 20 c दिया है नहीं पता निकालना है delta t कितना है 20 से कहा पे आए 10 कितना हो जाएगा 20 minus 10 10 हो जाएगा इधर mass कितना है 100 c कितना है 4.2 delta t 5 से कहा पे आए 10 10 minus 5 इसका delta t इस equation में सब कुछ पता है c की value नहीं पता है हम calculate कर देंगे तो principle of capability लगाके यह इस तरह के हलके easy-easy सवाल आप solve कर सकते हैं these are easy questions कर पाएगे कि नहीं या c नहीं पता हमेशा ऐसी chart बनाना है एक तरफ for body एक तरफ cold body और इसको solve कर देंगे और हम आपको एक context सवाल देते हैं हमने क्या किया इना copper vessel we pour 20 gram of water at 80 degree centigrade ok full stop now 100 gram of cold water at 10 degree centigrade is added to vessel find the final temperature of mixture if of vessel weights 50 gram पढ़ लिजे ध्यांसे question अब copper की एक vessel भी आवेगे उसके में पहले से cold water था नहीं hot water था temperature कितना है 80 उसमें 100 gram cold water डाल दिया 10 degree पर डालेंगे water mix होगा temperature कुछ change होगा तो final temperature हमसे पूछा है और बताया है vessel का weight कितना है 50 gram साथ में कुछ information दिये vessel copper की बनी है तो copper की specific capacity बता दिये हमे 0.4 joule per gram degree centigrade और water का बहुत use है तो water की specific capacity बता दिये हमे 4.2 joule per gram degree centigrade दियान से बढ़ दिली question बढ़ें question इसको सॉब करते है इतर आगे हमने एक तर दिली hot body और एक तर दिली cold body तो hot body को ने मारा water hot water cold body को ने मारा cold water अब इस question में vessel भी अपना game करेगा vessel भी आगे तो vessel इक इस body की में साथ जाएगा hot की cold अच्छा यह ना copper vessel 20 gram of water 50 degree Celsius यह पोर्टी है copper की vessel में जो भी चीज डालोगे उस चीज का जो temperature होगा vessel का वही temperature तुरिंट हो जाएगा ठीक है that temperature of vessel is equal to the temperature of the content that we pour inside it यानि इस time copper की vessel का temperature भी कितना होगा 80 और इस water का भी कितना होगा 80 मतलब ही दोनों ही hot body बन गहे copper की vessel का temperature भी 80 और इस water का temperature भी 80 तो hot water भी hot body है और copper vessel भी इस बार दो hot body है cold body से cold water चीक है दोनों body को लिखते हैं कि करके पहले ही hot water के बारे भी लिखते हैं फिर copper vessel के बारे भी लिखते हैं तो इसका मास हमको दे रखा है 20 gram specific capacity 4.2 temperature 80 copper vessel का मास दे रखा है 50 gram specific capacity 0.4 temperature 80 यह ध्याद रखना है vessel का वही temperature होगा जो उसके अंदर चीज़ डाली उसका तो temperature exactly temperature तो रहे दे cold body में cold body में में पास mass है 100 gram cold water का specific capacity water key 4.2 temperature इसका किता दे रखा है 10 अंतर उचा final temperature क्या होगा माल लेका final temperature theta होगा इन दोनों का temperature गिरेगा इसका temperature बढ़ेगा तो इस बार equation थोड़ी इस जैनल जाएगी equation क्या लेकरेंगे heat lost by copper plus heat lost by hot water is equal to heat gained by cold water बस यह अगर आप बनाना सीख जाए तो question सौरे heat loss by copper copper की heat loss कितनी होगी mc delta t heat loss by hot water mc delta t heat gained by cold water mc delta t यहां से mass copper का रख देंगे 50 special capacity 0.4 delta t अब इसका temperature 80 से गिरता हुआ कितना हो जाएगा theta तो अपन लितेंगे 80 minus theta plus mass of water 20 c 4.2 इसका temperature 80 से गिरता हुआ कितना होगा theta hot body temperature गिरेगा 80 minus theta is equal to mass इदर किता रख लेंगे 100 c कितना हो गया 4.2 minus 10 इस equation में सब कुछ पता है हम theta की वाली पाइंट कर लेंगे बाकी साथी चीजी पता थी तो यह कॉपर वेसल वाले इसको क्यालूमीटर भी करते हैं this copper vessel is also called calorie meter calorie meter वो डिबबा जिसके अंदर हम लोग क्यालूमेट्री वाली measurement कर रहे हैं इसके अंदर की है copper vessel copper क्यों बना है copper अच्छा conductor है इस पर sweet capacity कम है ज्यादा heat absorb नहीं करेगा is a good conductor heat waste नहीं करेगा experiment disturb नहीं करेगा ठीक है तो copper vessel जो होती है उसका temperature जो उसके अंदर डाले हुए content का तो मारा पास दो hot bodies इसका copper vessel और water copper vessel and hot water hot body दोनों का यहाँ पर description लिख लिया mass, c, t, t temperature इसका वही जो इसका है और cold water कर लिख लिया heat loss by hot body is equal to heat gain by cold body heat loss by copper plus heat loss by hot water is equal to heat gain by cold water mc delta t, mc delta वह आदी सबका रख दिया finite temperature के इसका temperature गिरिके theta इसका भी गिरिके theta इसका बढ़कर theta तो इस तरफ 80-theta, 80-theta इस तरफ theta- क्योंकि यह कराए इस तरह सम्लोग, calorimeter की सवाल 100% एक और सवाल लेते है एक copper vessel का होगे एक refrigerator reader वाल होगे mixing of body होगे और एक लिए लेते है यह concise का अच्छा कुशन है यह लेते है question number 12 यह पच्छों को पद प्रोब्लम होती है तरह मैंने सिधा है question the temperature of 600 gram 600 gram of cold water rises by 15 degree centigrade when 300 gram of hot water is added find initial temperature of cold water इस पैस्पील के पैस्टी नहीं दिया सवाल में दिया ही नहीं ऐसी छोड़ दिया that a picture of 600 gram of cold water rises by 15 degree Celsius when 300 gram of hot water is added कुछ नहीं करना इदर आमना जो चीज़े बताए इदर hot body इदर cold body यहां पर hot body में hot water cold body में cold water मास कितना दिया है hot water 300 gram specific capacity नहीं पता temperature कितना दिया hot water का 15 degree Celsius cold water का मास कितना दिया 600 gram specific capacity नहीं पता वही जाएगी दोनों की सेम इसको C मालना तो ABC हो जाएगा तो दोनों तरफ hot water और temperature नहीं पता यह तो निकालना है find initial temperature of cold water information किया temperature of 600 gram of cold water rises by 15 degree centigrade when this is added to it when 300 gram of hot water is added इसका temperature 15 बढ़ जाएगा पर कितना है यह नहीं पता let's its temperature भी x तो final temperature इससे कितना जाता होगा rises by 15 degree नहीं इसमें कुछ information राप होगे hot water at 50 degree celsius is added hot water at 50 degree celsius hot water का temperature दिया है कितना 50 degree celsius एक बाद फिर से घुशिल पढ़ ले था थोड़ा समयने गला पित दिया है the temperature of 600 gram of cold water rises by 15 degree celsius when 300 gram of hot water at 50 degree celsius is added hot water का mass 300 gram specificity past नहीं पता और temperature दिया राथ hot water का 50 300 gram water at 50 the temperature of 600 gram of cold rises by 15 इसका temperature क्या है पता नहीं पर बढ़ कितना जाएगा 50 इसका temperature एक समान लिए अब यहाँ final temperature यहाँ final temperature इसका temperature बढ़ेगा इसका temperature बढ़ेगा 15 तो x plus 15 the temperature बढ़ेगा 15 तो मैंने बढ़ा x रे होगा x plus 15 बस होगया अबला रादी नहीं principal of calorivity heat loss by hot water is equal to heat gain by cold water बढ़ेगा बढ़ेगा mc delta t और बढ़ेगा 300 gram c delta t इसका temperature 50 से गिरता हुआ कहां आएगा x plus 15 इसका temperature कम होता हुआ x plus 15 50 50 minus x plus 15 see x plus 15 और इसका mass 600 specific heat c delta t x से बढ़कर x plus 15 तो यहां से इसका मानस काल इसका x plus 15 minus x x x cancel c c do not have cancel 0s is 0 0s is gonna cancel 3 1s are 3 3 2s are 6 50 minus x minus 15 so this will be 35 minus x this is 2 times of 15 this will be 30 यहां से x is equals to 35 minus 30 x is equals to 5 initial temperature 5 boost the finite temperature 5 plus 1 20 heat तो इसे तरह से आप method of mixture के सवाल कर सकते हैं एक चुदा से topic हमारे पाचा रहे गया जो की बहुत आता है question इसको हम बोलते है heat capacity क्या heat capacity specific heat capacity या रग चीज़ है heat capacity एक topic आया हमारे पास heat capacity यह क्या होता है यह बड़ा सी होता है इसका formula क्या होता है the temperature of whole body by 1 degree celsius बस amount of heat required to raise the temperature of whole body by 1 degree celsius अच्छा specific heat capacity से यह लगे न specific heat capacity कुछ आ रहे specific heat capacity मेट आता amount of heat required to raise the temperature of 1 gram of substance by 1 degree celsius क्या difference होता होता है यह gram बाली काम यह यह समें extra specific heat capacity is the amount of heat required to raise the temperature of 1 gram of substance by 1 degree celsius it is the amount of heat required to raise the temperature of whole body by 1 degree celsius specific heat capacity unit mass के लिए रिफाइड है छोटे छोटे मास के लिए यह पूरी body के लिए रिफाइड है question लेते है हमें question लेते है हम से इतने हमारे पास 20 gram water है कितना water है 20 gram इसकी heat capacity क्या होगी what is the heat capacity of 20 gram water it is the amount of heat required to raise the temperature of whole body by 1 degree celsius इस पूरे का temperature 1 degree बढ़ाना है तो 1 gram का temperature what is the specific capacity कितनी होती 4.2 joule per gram degree 1 gram का temperature 1 degree बढ़ाने के लिए कितनी heat चाहिए 4.2 20 gram के लिए कितनी चाहिए होगी 4.2 into 20 and equal to 84 joules एक gram का temperature 1 degree बढ़ाने के लिए कितनी चाहिए 4.2 joules और 20 gram का बढ़ाने के लिए 1 gram का 1 degree बढ़ाने के लिए 4.2 20 gram का 1 degree बढ़ाने के लिए 4.2 into 20 84 एक रवय का राम हो capital C is equal to M M कितना था? 20 or C कितना था? 4.2 multiply कर दिया कितना आ गया? बोल आगया कि नहीं? 84 इस टोटल अमांट of heat required by the body by the whole body to raise its temperature by 1 degree that is the amount of heat required by the 1 gram of substance अच्छा ये चीज़ जो है न ये प्रॉपल्टी ओप्स्स्टेंस ये प्रॉपल्टी ओप्स्टेंस this is independent of mass independent of mass ये mass पे depend नहीं करती कैसे नहीं करती? मालो मैं सिन्यारियो चेंज करती मैं बोलूँ मेरे पास 108 gram water है अब आप बताये specific heat capacity कितनी होगी? वह होगी? कितनी? 4.2 joule per gram degree centigrade अच्छा इसकी heat capacity कितनी होगी? heat capacity मतला amount of heat required to raise the temperature of whole body 1 gram का temperature rate गिली बढ़ाने लिए 4.2 इतने के लिए कितना हो जाएगा? 4.2 into 100 ये होगया capital C कैसे निकाला मैंने देखो? M into C कितना होगया? 420 joules पिछली बार ये कितना आया था? 84 joules इस पार कितना आ गया? 420 joules यानि जो बड़ा सी है ये mass पर depend करता है तो it is depends on mass and specific heat capacity is same it depends only upon substance depends on material मैं material change कर दूँगा तो specific heat capacity change हो जाएगी mass के उपर depend नहीं करती है heat capacity mass depend करती है जितना ज्यादा mass होगा जितना ज्यादा mass होगा उतनी ज्यादा heat capacity this is not constant for a given material but this is constant for a given material ये हमें निकालना नहीं होता ये निकला हुआ है experiments में बखाया हुआ है ये निकालते हैं लगलक सवाल भी हर सवाल में mass अलग होगा heat capacity ये अलग है heat capacity is the amount of heat required temperature of whole body by 1 degree which depends upon the mass कि कितना mass है, कम है कि ज्यादा है जतना ज्यादा होगा उतना ज्यादा होगा उतना ज्यादा होगा and this is the amount of heat required temperature of 1 gram of substance by 1 degree centigrade सिफ 1 gram की बात कि ये fixed है हम नहीं करता है capital C का एक formula और हम लिख सकते हैं वो छोटे सी से inspired होगा बहुत ऐसे हम एक formula पढ़े थे q is equal to m c delta t अब m into c क्या बन गया capital C q is equal to capsule c into delta t कई question में thermal capacity देखे ही question solve कर आ लेते हैं तो आप m into c जहाँ पे देखे है इसको capital c बन लेगे यह क्यालिमेट्री में पहला part था जिसमें rise and fall and temperature देखा हमने कोई change of state नहीं हुआ change of state में latent heat आ जाता है जो की entirely different concept है m c delta t नहीं लगता अभी m c delta t के सारे question solve कि आपके जो भी doubts है आप comment section को बता सकते हैं Thank you बच्चो आपके जो